हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं aonetuition। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ political science की फोर्थ यूनिट, जिसका नाम है Alternative Centres of power। तो इस वीडियो में हम इस साल के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करेंगे। बहुत लोगों ने बोला कि सर पॉलिटिकल की notes आप प्रोवाइड करवा दीजिए 2023-24 के लिए, तो उसी लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, या फिर आप मुझे Instagram पे भी फॉलो करके पूछ सकते हो। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फटाफट देर ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना हम लोग वन मार्क वाले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले देखो वन मार्क वाले क्वेश्चन में क्या है, मार्शल प्लान के बारे में पूछा गया कि मार्शल प्लान क्या है। तो it was introduced by America to provide financial help to revival for the revival of economic of European countries. तो देखो यहाँ पे बोला क्या गया है, आसान भाषा में समझो कि यूरोपियन इकोनॉमी को वापस से दोबारा खड़ा करने के लिए अमेरिका ने मार्शल प्लान लाया था। ठीक है, पहला क्वेश्चन का ये हो गया हमारा आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया है, देखो dash is the common currency of European Union. तो euro is the common currency of European Union. Full form of ASEAN, तो आसियान का फुल फॉर्म क्या है, Association of South East Asian Nation. Bangkok Declaration क्या है, तो बैंकॉक डिक्लेरेशन क्या था तुम्हारा, ये पांच कंट्रीज का मिला जुला एक डिक्लेरेशन था जिसमें Malaysia, Indonesia, Singapore, Thailand, Philippines, ये 1967 में हुआ था। ठीक है, आसियान का मतलब सबसे स्टार्टिंग और इनिशियल स्टेज था ये। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा in which year A R F was establish. A R F का मतलब है आसियान रीजनल फोरम। तो आसियान रीजनल फोरम कब स्टेब्लिश हुआ था, ये 1994 में स्टेब्लिश हुआ था। यस या नो में जवाब देना है कि क्या इंडिया आसियान का मेंबर है, तो no. Who was the leader of communist revolution in China? Communist revolution China में कौन लीडर था, तो माओ थे उस समय लीडर। उसके बाद ओपन डोर पॉलिसी के बारे में पूछा गया है कि ओपन डोर पॉलिसी क्या है। तो चाइना के द्वारा ये पॉलिसी एडॉप्ट किया गया था, ओपन डोर पॉलिसी। ठीक है, ताकि जो ना कंपटीशन क्रिएट हो सके उनके इकोनॉमी, इकोनॉमी को उनको खोला गया था। और इसी से रिलेटेड जो है ना four, what do you mean by four modernisation, तो फोर मॉडर्नाइजेशन का मतलब क्या है, तो देखो फोर मॉडर्नाइजेशन में हुआ क्या था, चाइ-, चाइना को इतना पता चल चुका था कि बिना अमेरिका के मदद से वो आगे नहीं बढ़ सकता है, इसीलिए चाइना ने क्या किया, अपने सारे भी पॉलिटिकल और इकोनॉमिक जो आइसोलेशन थे उनको ख़त्म कर दिया। मेजर पॉलिसी डिसीजन लिया गया नाइनटीन सेवेंटीज़ में। This includes China US relationship establishment हुआ तुम्हारा 1972 में। फोर एरियाज़ को मॉडर्नाइज करने का बात कहा गया, जिसमें से एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, साइंस और टेक्नोलॉजी, ये चार जो है ना हमारे इंपॉर्टेंट सेक्टर, इन्हों, उन्होंने ये ऐसा सोचा। तो उसके बाद ही इन लोगों ने क्या लेके आया, ओपन डोर पॉलिसी इन लोगों ने 1978 में ये लोग लेकर आए ओपन डोर पॉलिसी, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ देखो, प्राइवेटाइज कर दिया गया एग्रीकल्चर को 1982 में, उसके बाद प्राइवेटाइज कर दिया गया इंडस्ट्रीज को 1998 में। तो ये कुछ प्रोसेसेस है जो कि ओपन डोर पॉलिसीज और फोर मॉडर्नाइजेशन में आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद नंबर टेन, नंबर टेन में क्या बोला गया कि in which year prime minister Rajiv Gandhi ने विजिट किया चाइना को, फिर in which year single market was created, in which year council of Europe was establish. Answer सारा मैंने दे रखा है, ठीक है। In which year the ASEAN regional forum establish हुआ, तो ये 1994। कई बार ये शॉर्ट फॉर्म में दिया रहेगा ए आर एफ और कई बार आसियान रीजनल फॉर्म लिखा रहेगा, तो आप कंफ्यूज मत हो जाना। When did China became a member of World Trade Organization, in which year ASEAN was establish, किस ईयर में आसियान स्टैब्लिश हुआ था। Write in one sentence problem of unemployment in China, तो ओवर पॉपुलेशन ही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है चाइना के अनएम्प्लॉयमेंट का। Who was the political and religious leader of Tibet in 1950, तो कौन था ये? दलाई लामा, हम सबको पता है। China enter into bilateral relation with which major countries in 1972, तो ये था यूएसए। तो यूएसए के साथ ही मतलब इन्होंने स्टार्ट किया था, चाइना ने स्टार्ट किया था रिलेशनशिप, और तभी से उन्होंने तरक्की का रास्ता पकड़ा था, ठीक है। ये कुछ हमारे शॉर्ट क्वेश्चन से वन मार्क वाले क्वेश्चन। फिर इसके नीचे भी एकदम लास्ट में आप लोगों को थोड़ा सा शॉर्ट क्वेश्चन यहाँ पे भी कुछ मिलेगा, जैसे ये टेक्सचुअल्स है, तो यहाँ पे आसियान का फुल फॉर्म क्या है, तो association of South East Asian nation, name the countries जिन लोगों ने आसियान को स्टेब्लिश किया, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand. Modernisation का मतलब क्या, ये मैंने आप लोगों को थोड़ी देर पहले ऊपर ही बताया, ठीक है। उसके बाद यूरोप का करेंसी क्या था, तो यूरो। आसियान कब स्टेब्लिश हुआ, ये भी मतलब इसमें बहुत सारे आंसर्स ऐसे ऊपर जो हम लोगों ने ऊपर डिस्कस कर लिया। Two countries who are the member of European Union, तो जर्मनी, फ्रांस, ऐसे तो बहुत सारे कंट्रीज हैं। In which year China adopted privatisation, तो चाइना ने प्राइवेटाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर इसको कब एडॉप्ट किया था, तो ये बताना है। तो ये था हमारा 1982, ठीक है। तो ये हमारे कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। अब when did China attack India, China ने इंडिया के ऊपर कब अटैक किया, 1962 में। Which organisation was establish under Marshall Plan, तो मार्शल प्लान के अंडर किस ऑर्गेनाइजेशन का स्टैब्लिशमेंट किया गया, तो ये यूरोपियन इकोनॉमिक कोऑपरेशन था, यूरोपियन इकोनॉमिक कोऑपरेशन था, इसको याद रखना आप ठीक से अच्छे तरीके से। तो कौन से साल में ओपन डोर पॉलिसी को लाया गया था, तो 1978 में ओपन डोर पॉलिसी को लाया गया था। तो इतना आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। ओपन डोर पॉलिसी कब लाया गया था, 1978 को। When China became a member of World Trade Organization, European Union कब स्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। Which country adopted open door policy, तो चाइना।
तो ये सब कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस आप देखना जो वन मार्क वाले क्वेश्चन है जो कि आप लोगों को इस साल के लिए पढ़ने हैं, ठीक है। जैसे ही वन मार्क वाले खत्म होते हैं उसके बाद जो है ना हम लोग को दो मार्क वाले क्वेश्चन देखने हैं। तो दो मार्क वाले में किस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाएगा, मेंशन, जैसे कि mention the name of permanent members of United Security Council, तो जो कि यूरोपियन यूनियन से है, तो ब्रिटेन और फ्रांस ऐसे दो कंट्रीज है जिनको परमानेंट मेंबर मिली हुई है यूएन के सिक्योरिटी काउंसिल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, do you think that European integration was aided by the cold war, how? क्या आप लोगों को लगता है कि यूरोपियन इंटीग्रेशन जो है वो फंडेड किया गया था या फिर एड दिया गया था कोल्ड वॉर के दौरान या फिर कोल्ड वॉर के? तो यहाँ पे ना सबसे पहला बात तो है यस, क्योंकि देखो इसी के अंडर ना मार्शल प्लान लाया था अमेरिका ने। अमेरिका का सोच ही यही था कि यूरोपियन कंट्री जो ना वो पुराने जो सोवियत यूनियन है उसके पास ना चला जाए, उसके बहुत करीब ना हो जाए, इसीलिए मार्शल प्लान लाया गया। इकोनॉमिकली यूरोप को खड़ा किया जाए, इकोनॉमिकली यूरोप को वापस दोबारा पावरफुल बनाया जा सके, ताकि कुछ एक सॉफ्ट कॉर्नर बना रहे अमेरिका के लिए उनके दिलों में। तो ये हो गया हमारा। उसके बाद है do you think that European Union has started to act like a nation state, give reason. ये उसके बाद जैसे ऑब्जेक्टिव्स के बारे में पूछा जाएगा, what are the objectives of ASEAN, ASEAN का क्या ऑब्जेक्टिव्स है, to promote regional peace and stability, to promote South Asian, है ना। तो इन सब के, ये सब सारे ना ऑब्जेक्टिव्स है किसके, आसियान के। तो आसियान का मतलब मेन मोटा मोटा जो है ना ये ऑब्जेक्टिव्स थे। उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में कुछ कुछ पूछा जा सकता है। उसके बाद पूछा जाएगा mention the names of two ASEAN members with whom India has sign F F T A. F T A का मतलब होता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। तो ऐसे दो मेंबर्स के नाम बताओ जिनके साथ इंडिया ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर रखा है, तो वो सिंगापुर है और थाईलैंड है। What are the objectives of establishing regional organisation, तो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव्स क्या होता है, क्या ऑब्जेक्टिव्स है? सबसे पहला तो सिक्योरिंग कॉमन ऑब्जेक्टिव, जो हमारे कॉमन ऑब्जेक्टिव्स है वो सिक्योर करना है हमें। उसके बाद है परसुइंग ए शेयर्ड गोल। तो ये और भी कई सारे ऑब्जेक्टिव्स है वो आप लिख सकते हो। उसके बाद write any two causes that lead to the formation of European Union. तो यूरोपियन यूनियन का फॉर्म होने का रीजन बताओ। तो सबसे पहला तो the collapse of the Soviet Union put Europe on the fast track and result in formation of European Union in 1992। तो यूरोपियन यूनियन का गिरना ही, सॉरी, सोवियत यूनियन का गिरना ही यूरोपियन यूनियन का स्टैब्लिशमेंट का ये था, क्योंकि उनके मन में डर ये था क्योंकि जो रशिया या फिर सोवियत यूनियन से जो खतरा था वो वापस दोबारा वैसे इस तरीके का खतरा जो ना फिर से राइज ना हो जाए। The formation of European Union was laid for a common foreign and security policy, cooperation on justice and home affairs and the creation of a single currency. उसके बाद चार मार्क वाले क्वेश्चंस, चार मार्क वाले क्वेश्चंस कौन से कौन से इंपॉर्टेंट है, जैसे कि What are the objectives of establishing establishing regional organisation तो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन बनाने का क्या मतलब ऑब्जेक्टिव हो सकता है? तो जैसे ऊपर हम लोगों ने ये दो मार्क के लिए पढ़ा था, ये हमारे चार मार्क के लिए है, ठीक है। तो ये सब पॉइंट्स पढ़ने, इसकी पीडीएफ जो ना मैं आप लोगों को Instagram पे या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। What do you know about the membership of European Economic Community? तो यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी का मेंबरशिप के बारे में आप क्या जानते हो, तो उसके बारे में लिखना है। तो ये हमने आंसर दे रखा है। Write any four common features of European Union. Common features बताओ यूरोपियन यूनियन के, ठीक है। The European Union is the world's largest economy. तो ये वर्ल्ड लार्जेस्ट का स्पेलिंग गलत है, ठीक है। तो सबसे बड़ा <clears throat> इकोनॉमी पावर हाउस माना जाता है, ठीक है। अब देखो अमेरिका के बाद, तो यहाँ पे देखो जीडीपी जो है ना, जिसका क्या है तुम्हारा ट्वेल्व ट्रिलियन से भी ज़्यादा है। 2005 में बताया गया था कि इनका जो है ना 2005 में 12 ट्रिलियन से भी पूरा यूरोपियन यूनियन का जीडीपी था। तो the European Union has its own flag, इन इनके खुद के फ्लैग है, एंथम है, फाउंडेशन डेट है, करेंसीज है, तो इनके जो है ना सब कुछ खुद का है तुम्हारा। तो यूरोपियन यूनियन का जो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ यहाँ तक ये माना जाता है कि European Union has economic, political and diplomatic and military influence, है ना, as the European Union is the world's biggest economy, है ना। ये बताया कि उस समय का बात बता बता रहा हूँ मैं। तो इट्स करेंसी, इसका करेंसी क्या था, यूरो था उस समय। uh, वो poses a threat to dominance of US dollar, जो कि यूएस डॉलर के लिए एक बहुत बड़ा खतरा था। उसके बाद है what are the what are the components of Asian ASEAN vision two thousand twenty twenty two sorry twenty two thousand twenty twenty. तो इसका विजन्स यहाँ पे डाला गया है तुम्हारा। पिलर्स के बारे में पूछा गया है, name the pillars of ASEAN community, तो पिलर्स के बारे में लिखना है। तो ASEAN security community, economic community, social culture community, ये सब सारे ऑब्जेक्टिव्स ऑब्जेक्टिव्स ऊपर हमने ड्रॉ हमने पढ़ाई एक बार। मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या है हमारे, तो जो मेन ऑब्जेक्टिव आसियान के तुम्हारा to accelerate economic growth, social progress होना चाहिए, कॉमन मार्केट होना चाहिए, प्रोडक्शन बेस होना चाहिए, to safeguard economic interest सारे मेंबर्स स्टेट्स के, और रीजनल पीस और स्टेबिलिटी होना चाहिए। इसके अलावा और भी कुछ कुछ है वो हमने दे रखा है, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन है। Discuss India changing relation with China, India का जो रिलेशन है चाइना के साथ, जो बदलता रिलेशन है उसके बारे में आप लोगों को बताना है। किस तरीके से 1962 में चाइना ने हमारे ऊपर अटैक किया था, ठीक है, और उस समय हम लोग हिंदी चीनी भाई भाई कह रहे थे, तो किस तरीके से पीठ में उन लोगों ने छुरा घोपा था उसके बारे में आप के बारे में बताना है। अटैक के बाद हमारा रिलेशन कैसा बन गया, अटैक के पहले कैसा था, तो उन सब के बारे में जो है ना यहाँ पे लिखा गया है कि राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, है ना, सबका नज़रिया किस तरीके से था, कौन कब जो है ना वो चाइना में गए और किस तरीके से रिलेशन था, वो हम लोगों को लिखना है यहाँ पे। तो एक क्वेश्चन और है जो कि आप लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए, जो कि चाइना और इंडिया का जो बॉर्डर डिस्प्यूट है उसके बारे में आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना चाहिए। वही वापस दोबारा 1962 में हमारे ऊपर अटैक होता है चाइना के द्वारा, और उसके ऊपर उसके बाद किस तरीके से बॉर्डर पे हमेशा टेंशन बना हुआ रहता है उसके बारे में आप लोगों को इस क्वेश्चन में लिखना है, ठीक है। व्हाट आर, उसके बाद ये क्वेश्चन तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Write a short note on the achievements of the European Economic Community. European Economic Community के बारे में आप लोगों को पढ़ना है। फिर how did European Union exercise its political and diplomatic influence के बारे में आप लोगों को पढ़ना है। How can Europe poses a danger to the US dollar. अब पता ही है कि यूएस डॉलर जो है ना, यूएस डॉलर के अगेंस्ट में अगर कोई करेंसी खड़ा है तो वो है यूरो। तो इसका मतलब ज़रूर है कि अमेरिका को ऐसा लगता होगा कि वो बहुत बड़ा खतरा बन सकता है। हालांकि देखो अब अमेरिका का वैसा कंडीशन अब नहीं रह गया जैसा पहले था, वो एक सोल सुपर पावर हुआ करता था, लेकिन अब जो है ना वो सोल सुपर पावर नहीं है, क्योंकि दुनिया जो है ना मल्टीपोलर वर्ल्ड की तरफ जा रहा है। तो इस चैप्टर में जो है ना कुछ टाइमलाइंस है वो बहुत अच्छी तरीके से आप याद रखना, जैसे कि मार्शल प्लान, मार्शल प्लान को कब इंप्लीमेंट किया गया था, ये जून 1948 में इंप्लीमेंट किया गया था। आसियान को कब स्टेब्लिश किया गया था, 8 अगस्त 1967 को स्टेब्लिश किया गया था, है ना। तो ये सब टाइमलाइंस है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और शॉर्ट क्वेश्चन में जो ना पूछा जा सकता है। आई होप आपको ये जो ना वीडियो में बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और important questions जो ना मैंने सारे इस चैप्टर के दे दिए हैं। अगर आप ये क्वेश्चंस पढ़ लेते हो इस साल 2023-24 के लिए तो मुझे नहीं लगता कि इस चैप्टर से और ज़्यादा आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत है। आगे आपको वीडियो किस सब्जेक्ट और किस चैप्टर के ऊपर चाहिए आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना। हम कोशिश करेंगे कि बहुत जल्द से जल्द उस चैप्टर और उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाया जाए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।